How to accessorize yourself on a day to day basis. हम दो लुक्स को साइड कर देते हैं, वहाँ यहाँ पर उनकी बात नहीं होने वाली है। एक है ब्राइडल लुक और एक आप किसी की शादी में जा रहे हो। इसके बारे में मैं बहुत बात कर चुका हूँ, आगे भी करता रहूँगा, बट आज का वीडियो उस बारे में नहीं। आज का वीडियो है कि जब आप कैजुअली फ्रेंड्स के साथ आउटिंग पे जा रहे हो, ऑफिस वेयर में हो, डे टू डे लुक में हो, कैजुअल पार्टी में जा रहे हो, तो आप अपने आप को कैसे स्टाइलाइज और accessorize करो। फोकस Jewellery पे ही रहने वाला है, राइट। मैं आपको डूज एंड डोंट्स बताने वाला हूँ, सेवन ऐसे फैक्टर्स बताने वाला हूँ जिनका आप ध्यान रखोगे तो आपकी पर्सनैलिटी और अच्छे से उभर के आएगी। यहाँ पे दो चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। पहला मंत्र है वो है लेस इज मोर। आपको कभी भी डे टू डे लुक में अपने आप को Jewellery से बर्डन करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा मंत्र है your accessory should complement your overall personality. आपकी एक्सेसरी आपके dressing के साथ कंपटीशन में नहीं दिखनी चाहिए। ये दो फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए आइए मेन सेवन फैक्टर्स पे आगे बढ़ते हैं और अपना वीडियो शुरू करते हैं। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. Before we start our video, दो इंपॉर्टेंट चीजें। हमारी वेबसाइट है dazzles jewellery dot in. आपको कोई भी डाउट वहां पर सिलेक्शन करने के बाद आता है, पहले आता है, आपको वीडियो कॉल करवा करके अपनी सिलेक्टेड Jewellery देखनी है, मेल कर दीजिए, हर जगह कुरियर हो जाता है, India and abroad as well. Second important point है, आप में से जो लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब दिस चैनल। सिक्सटी से ऊपर वीडियोस हैं, all focused on jewellery, awesome channel, ऐसा आप लोग मुझे बताते हो। So let's begin. First important factor है फोकस एरिया। Jewellery का फोकस एरिया, जब भी आप डे टू डे में बाहर जाते हो, फ्रेंड्स के साथ आउटिंग में जाते हो, ऑफिस वेयर में जाते हो, तो आपका Jewellery फोकस एरिया क्या-क्या हो सकता है। नेक पे हो सकता है कि आपने कोई स्टाइलिंग स्टाइल स्टेटमेंट वाला नेकलेस पहन लिया, इयरिंग हो सकती है, यू नो कोई स्टेटमेंट इयरिंग पहनी, या फिर स्टेटमेंट ब्रेसलेट्स हो सकते हैं, या रिंग हो सकता है। हमेशा यहाँ पर तीन फोकस एरियाज हो गए, नेक, इयरिंग और हैंड। इन तीनों में से हमेशा कोई एक फोकस एरिया सिलेक्ट करिए। कभी भी दो फोकस एरिया एक साथ नहीं होने चाहिए कि आपने layered नेकलेस भी पहन लिया और स्टेटमेंट इयरिंग भी पहन लिया, और उससे भी बड़ा ब्लंडर कि आपने, अ, ब्रेसलेट भी स्टेटमेंट पहन लिया। तीन focus area, you are inviting blunder. करना यह है कि मान लीजिए आपने layered नेकलेस पहनने का सोचा, go for only layered necklace. Earring बिल्कुल सिंपल रखिए, लाइट रखिए, अननोटिसेबल हो, बहुत अच्छी बात है, सिंपल कलर की हो, ब्रेसलेट मत पहनिए, रिंग पहननी है तो बैंड रिंग, रिंग पहनिए, दैट्स इट। आपको स्टेटमेंट, अ, ब्रेसलेट पहनना है तो आप अपना नेकलेस और इयरिंग को बिल्कुल सिंपल रखिए, बैंड इयरिंग पहनिए, right. So select one focus area and you are good to go. Most of the days आपकी जो accessorizing की प्रॉब्लम है, you will be sorted out. देखिए, जब हम डे टू डे वेयर में accessorizing की बात करते हैं, Jewellery की बात करते हैं, तो यहाँ बहुत ज़्यादा बॉडी शेप आपके Jewellery के टाइप को डिफाइन नहीं करता। यहाँ पर ड्रेस, किस तरह का ड्रेस है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। तो ये जो सेकंड फैक्टर है वो ये है कि आपका ड्रेस कितना ज़्यादा डोमिनेटिंग, लाउड या नोटिसेबल या बिल्कुल नहीं है इनमें से। जैसे कि मान लीजिए किसी वक्त में कोई एक प्रिंटेड, फैब्रिक बहुत ज़्यादा इन है, आपने देखा हर कोई वो उस तरह का प्रिंट पहन रहा है which is more and more visible, तो आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी में वो जो प्रिंट है that is making a statement. मैंने शुरू में आपको क्या कहा था, आपकी एक्सेसरी आपकी पर्सनैलिटी को कॉम्प्लीमेंट करनी चाहिए, कंपटीशन नहीं देना चाहिए, राइट। तो जब ऐसा कुछ लाउड सा बोलने वाला you know <laughs> कुछ आपने पहन रखा है, फैब्रिक पहन रखा है या स्टाइल स्टेटमेंट पहन रखा है, या आपने बहुत सारे प्लीट्स वाला कुछ पहन रखा है जो कि विजिबल है, तो let that dress be the front runner. Accessorize तब आपको मिनिमम करना चाहिए, कभी भी उस पर हैवी एक्सेसरी नहीं करनी चाहिए। ऑन the other hand, अगर आपने कुछ ऐसा ड्रेस पहना है जो कि पेस्टल प्लेन सॉलिड कलर का है, आपने व्हाइट शर्ट पहन ली है, डेनिम पहनी है, या फिर आपने कोई भी एक सॉलिड कलर पहना ऊपर से नीचे तक, so that in a sense is asking कि भैया मुझे Jewellery से accessorize करो, you know statement कुछ दो। ऐसे केसेस में आप Jewellery एक्सेसराइजेशन पे ज्यादा ध्यान दे सकते हैं, आप थोड़ा सा स्टेटमेंट लुक ले सकते हैं किसी भी एक फोकस एरिया में, एक से ज्यादा फोकस एरिया नहीं। ओके, सो किस तरह का आपका स्टेटमेंट आपका ड्रेस कह रहा है उसके हिसाब से आपको Jewellery सिलेक्ट करनी चाहिए। थर्ड फैक्टर में मैं आपको अभी अभी जो एक ट्रेंड चल रहा है उसके बारे में बता देता हूं। अगर आप कोई प्लेन ड्रेस पहन रहे हो, सिंगल ड्रेस पहन रहे हो ऊपर से नीचे तक, go for a belt. Belt के बहुत से फायदे हैं। एक तो उस प्लेन ड्रेस में वो आपकी वेस्ट डिफाइन कर देगा, which is good. Overall जो एक डिवीजन क्रिएट होगा बहुत अच्छा है। ये आप अपनी हाइट के हिसाब से डिफाइन कर सकते हो कि आपको वे जो बेल्ट पहननी है वो लोअर वेस्ट पे पहननी है या फिर आपके जो स्टमक का जो सबसे नैरोएस्ट पार्ट है वहां पहनना है। जो भी डिवीजन क्रिएट होगा वो अमेजिंग होगा। आप शॉर्ट हाइट के हो तो ऐसा डिवीजन पहनो कि one is to two upper torso and lower torso का डिवीजन हो जाए, बट ये ट्रेंड में है, ये आपकी वेस्ट डिफाइन करेगा, बहुत अच्छा लगेगा। सेकेंड, अगर आपने कोई सिंगल पेस्टल शेड का मान लीजिए ड्रेस पहना है ऊपर से नीचे तक, उसमें बहुत कुछ है नहीं, तो आप बेल्ट जरूरी नहीं है कि उसी से मैचिंग पहनो। मैं यहाँ बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि मैचिंग बेल्ट पहनो, मैचिंग बेल्ट पहन सकते हो अगर आपको बिल्कुल ही सिंपल रखना है, बट आप थोड़ा सा you know different कर सकते हो। जिस शेड के आप शूज पहन रहे हो या जिस शेड का आपका स्ट्रैप है वॉच का, उस शेड की आप बेल्ट पतली सी पहन सकते हो। बहुत अच्छा होगा अगर आप मल्टी कलर प्रिंटेड भी पहनो तो भी बहुत अच्छा लगेगा अगर आपका, बट ये बस ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल मैचिंग मैचिंग मत पहन लिए, जितना आप अलग रखोगे उतना वो स्टेटमेंट बना पाएगा और आपको कोई accessories की जरूरत नहीं है। बहुत लाइट सा आपको अगर कान में कुछ पहनना है तो you can go for it, but ये जो बेल्ट का इस वक्त ट्रेंड है आपको जरूर एक्सप्लोर करना चाहिए, आप पे अच्छा लगेगा। फोर्थ फैक्टर की बात करते हैं, type of fabric. Type of fabric में सिर्फ दो ही कैटेगराइजेशन है, मैं बिल्कुल डीप में नहीं जाने वाला हूं, कि आपका ओवरऑल जो फैब्रिक है वो लाइट और ब्रीजी है या फिर वो हैवी है। हैवी यानी कि लुक वाइज वो देखने में आपको हैवी लग रहा है या फिर एकदम लाइट सा ब्रीजी सा लग रहा है। अगर लाइट और ब्रीजी सा कुछ है you know तो आपको लाइटर accessories ही पहननी चाहिए। कभी भी मिसमैच मत, मिक्स मिक्स मत करिए उसके साथ कि आपने लाइट सा कुछ कैजुअल सा शिफॉन का एक आपने बढ़िया सा फ्लोइड टॉप पहना हुआ है, नीचे जीन्स पहनी और उसके साथ आपने कोई हैवी Jewellery पहन ली।
अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपने कुछ ऐसा फैब्रिक पहना है जो आपको हैवी लग रहा है विजुअली, जैसे कि आप यहाँ इमेज में देख रहे हो, उसके साथ आप थोड़ा सा हैवी एक्सेसराइजेशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फोकस एरिया कोई सिंगल ही रखना, ज़्यादा मत करना क्योंकि फिर you know you are inviting blunder. पांचवा फैक्टर है ओकेजन। जैसे वैसे आप लोगों को मालूम ही ओकेजन पे बहुत ज़्यादा Jewellery डिपेंड करती है, बट मैं थोड़ा सा स्पेसिफाई करता हूँ कुछ एग्जाम्पल्स के साथ। जैसे मान लीजिए डेट नाइट है, डेट नाइट है तो आप इयरिंग उस वक्त सॉफ्ट रोमांटिक लुक वाले कर्वी डिजाइंस पहनना पसंद करोगे rather than you know edgy designs. Necklace अगर पहनोगे तो लाइट सा पहनोगे with a soft elegant touch as a pendant और समथिंग लाइक that. इसमें आप कहीं पर भी कुछ एजी सा नहीं रखना चाहोगे, that will give a good romantic look. आप कोई दूसरा ओकेजन सिलेक्ट करें, जैसे मान लीजिए आप एयरपोर्ट पे जा रहे हो और आपने आपने डिसाइड किया कि आप रिप जीन्स पहनने वाले हैं एंड ऊपर वाइट टॉप पहनने वाले हो या फिर वाइट टी शर्ट पहनने वाले हो, वहाँ पर आपका एक फोकस एरिया नीचे की तरफ जा रहा है जहाँ पर आपने रगेड लुक के जीन्स पहनी हुई है, तो आपका नेक एरिया और चूंकि ऊपर आपने प्लेन पहना हुआ है तो वहाँ पर आप जो है हल्का सा एक गोल्ड या रोज गोल्ड की पतली सी चेन के साथ एक अच्छा सा पेंडेंट पहन सकते हो जो आपके टी शर्ट के ऊपर हल्का सा ओवरलैप करे, that will give you a brilliant look. या फिर आप नेकलेस अवॉइड करके सिर्फ बड़े हुप्स पहन सकते हो, गोल्ड के, रोज गोल्ड के, सब चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। व्हाइट के साथ बिल्कुल सिल्वरिश का हुप मत पहन लीजिएगा, you know वो मज़ा नहीं आएगा, वो मैं अगले फैक्टर में उसके बारे में बात करूंगा। बट इस तरह के ओकेजन के हिसाब से भी Jewellery सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपका थीम क्या है। हालांकि मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग सुबह रेडी होते वक्त ये नहीं सोचते कि आज मेरे dressing का थीम क्या होने वाला है या लुक कैसा होने वाला है। और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि हर थीम का कोई नाम होना चाहिए कॉम्प्लिकेटेड, जैसे कि बोहेमियन लुक और समथिंग लाइक that, ऐसा कुछ नहीं। बट आप लोगों को पाँच मिनट एटलीस्ट सोचना चाहिए कि आज मेरा ओवरऑल गेटअप किस टाइप का होना चाहिए, मेरी पर्सनैलिटी क्या स्टेटमेंट देने वाली दिखनी चाहिए आज। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आज आपके office में प्रेजेंटेशन है और आप चाहते हो कि बाकी लोग आपकी बात सुने, you know you are there to make a statement. Of course आपकी प्रेजेंटेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए उसके लिए, बट जो पहली चीज़ लोग नोटिस करेंगे वो क्या है, आपका गेटअप, आपका लुक। तो वहां पर आप कोशिश कर सकते हो कि आप जो है थोड़ी सी ज्योमेट्रिकल एजी टाइप की इयरिंग्स पहनो with a small pendant, you know that will give that kind of vibe. दूसरा, जैसे मान लीजिए आपने ब्लैक एंड व्हाइट या फिर कोई इंडिगो शेड का प्रिंट या फिर उस तरह की कोई कॉटन साड़ी कैरी करनी है, तो डेफिनेटली आप ऑक्सीडाइज Jewellery को एक्सप्लोर कर सकते हो उस दिन के लिए। या फिर आप कुछ कॉटन की इसी तरह की कुर्ती ट्राई करते हो तो भी आप इस तरह की ऑक्सीडाइज Jewellery को एक्सप्लोर कर सकते हो उस दिन के लिए। या फिर आपकी office पार्टी है, आप इन्वाइटेड हो, तब आप थोड़ा सा ग्लिटर की तरफ जा सकते हो और हल्का सा गोल्ड या रोज गोल्ड पॉलिश के साथ आप कुछ ग्लिटर वाला डायमंड या अमेरिकन डायमंड या फिर पोल्की के स्टड्स भी एक्सप्लोर कर सकते हो। सो टोटली डिपेंड कि उस वक्त की आपकी थीम क्या है, उसके हिसाब से आपको accessorize करना चाहिए। सातवां बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर, और मेरे हिसाब से ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि कभी भी अपनी Jewellery को अपने ड्रेस के साथ मैच करने के लिए मत जाइए।
क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं भीड़ में खो जाती है। वैसे भी आप यहाँ पर इस पूरे के पूरे वीडियो में बात कर रहा हूँ कि जब आपको लाइट Jewelry वाला ओकेजन होता है तब की बात की जा रही है। सोचिए आपने ब्लैक ड्रेस पहना, उस पर आपने ब्लैक स्टड्स पहन लिए, never, it will never look good. वो अपील आ ही नहीं पाएगी आपकी पर्सनैलिटी की, हमेशा भीड़ में खो जाएगी। आपको हमेशा कुछ ऐसा पहनना चाहिए जो आपकी ड्रेस से थोड़ा सा अलग दिखे। आप सोचोगे कि क्या वाइट टी शर्ट पे आप रोज गोल्ड या फिर गोल्ड की पतली सी चेन के साथ पेंडेंट नहीं पहन सकते? पहन सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। नीचे सोच के देखिए, नीचे रिप जीन्स है, ऊपर वाइट टी शर्ट है और आपकी एक एकदम पतली सी चेन वाली एक छोटा सा पेंडेंट आ रहा है जो आपके नेक के ऊपर ओवरलैप कर रहा है। It will look amazing. कितने सारे स्टार्स ने अभी एयरपोर्ट लुक में इस चीज को कैरी किया है, आपने, I am sure आपने पहले से नोटिस करके रखा होगा। सो ये चीज बहुत जरूरी है। आप अगो, आपको अगर कुछ कोऑर्डिनेट करना ही है तो आप Accessories को आपस में कोऑर्डिनेट कर सकते हो। ये हो सकता है कि आपने अगर गोल्ड पॉलिश का कुछ आपने इयरिंग पहना है तो उसी पॉलिश का आप जो है ब्रेसलेट पहनो, उसी पॉलिश का आप नेकलेस पहनो, उसी आपने वॉच का जो स्ट्रैप है आपका अगर ब्राउन है और आप अगर वेस्ट बैंड कुछ ले रहे हो तो आप वो दोनों को मैच कर सकते हो। आपने कुछ ओवरकोट लिया है मान लीजिए बरगंडी कलर का, तो आप उसी कलर का जो है नीचे शूज़ पहन सकते हो, उसी तरह का जो है आप एक सिंगल सा स्टड पहन सकते हो। ये चीज़ें आप Accessories को आपस में कोऑर्डिनेट कर सकते हो, बट ड्रेस के साथ Accessories को अगर आपने कोऑर्डिनेट किया तो कंपटीशन तो दूर की बात है, आपस में सब भीड़ में खो जाएंगे और आपकी पर्सनैलिटी अच्छी कभी भी उभर के नहीं आ पाएगी। आज के सात फैक्टर्स हो चुके हैं, मैं आपको अगले हफ्ते के वीडियो के बारे में बताने वाला हूँ। नवरात्रि आने वाली है, ऑक्सीडाइज Jewelry का लुक आने वाला है, हमारा ऑक्सीडाइज Jewelry का कलेक्शन आ चुका है। मैं आपको उस पर अगले दो वीडियोस में बताऊंगा। आप वैसे भी dazzles jewellery dot in पे जाकर के तो एक्सप्लोर कर ही सकते हो, बट मैं उसमें आपको स्पेशली बताऊंगा कि क्या नए ट्रेंड में आया है, क्या आप कैसे गेटअप को कैरी कर सकते हो, क्या फेस शेप के हिसाब से, क्या अटायर के हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। So do watch out for that video. आगे आने वाले दोनों वीडियो उसी पे होंगे। ओके, आप में से जिसको भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है कमेंट में पूछ सकते हो, मेल कर सकते हो। Jewelry लेनी है dazzles jewellery dot in पे जाइए। लखनऊ कानपुर में है तो आपका स्वागत है हमारे शोरूम में। कोई भी डाउट है ईमेल करिए, हम आपसे वीडियो कॉल पे भी कनेक्ट हो सकते हैं। आप में से जो लोग नए हैं प्लीज़ इस चैनल का हिस्सा बनिए, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, इस फैमिली का हिस्सा बनिए, because it is a jewellery specific channel और मैं बहुत गर्व से कह सकता हूं कि इंडिया का इकलौता Jewelry स्पेसिफिक चैनल है और आपको यहाँ पे बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट Style Tips ही मिलेंगी। सो मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic, may be suggested by my subscribers only. I am Soumitra, your jewelry expert from Dazzles Fashion and Costume Jewelry.